बिहार इन शॉट्स सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं मिली जानकारी के अनुसार लालू प्रसाद इयादव के समधी और सारन से महागण बंदन के आर्जडी परत्यासी रहे चंद्रीका राए जल्द ही लालू के साथ छोड़ेंगे बेटी ऐस्वर्य राय के साथ लालू परिवार के वहवार से छुब चंद्रिका राय ने आरजेडी छोड़ने का मन बना लिया है आरजेडी छोड़ने के बाद वे बेटी के साथ खुल कर खड़े होंगे तथा इस हाई प्रफाइल तलाग के मुकदमे में आश्वर्य राय अपने पती तेजपरताब यादव के खिलाप भी अब कोट में मूँ खोलने जा रही है लालू के समधी वपूर्व मुख्य मंतरी दरोगा प्रसाद राय के बेटे चंद्रिका राय बिहार सरकार में मंतरी रह चुके हैं सुत्रों के मुताबिक वे आरजेडी छोड़ कर किस दल में जाएंगे या अभी तय नहीं है माना जा रहा है कि वे बिहार की दो बड़ी पाटियों भारती जनता पाटी या जनता दली उनाइटेड में किसी एक का दामन थाम सकते हैं चंद्रिका राय की उच सिक्षित बेटी एस्वर्या की साधी गत वर्स लालू परसाद यादव के बड़े बेटे तेजपताब यादव के साथ धूम धाम से हुई थी एस्वर्या दिली के मिरांडा हाउस से पड़ी हैं उनके पिता चंद्रिका की सिक्षा भी जवाहर लाल नहरू विस्विद्याले से हुई है साधी के बाद कुछ दिनों तक सब कुछ ठीक चला लेकिन बाद में तेजपताब यादव ने पटना सिविल कोट में कलाग की अरजी दाखिल कर दी बीते लोकसवा चुनाओ के दावरान तेजपताब यादव ने सारन संसदिय सीट से चंद्रिका राय की दावेदारी का विरोज भी किया था इस से दोनों परिवारों में कटुता बढ़ गई थी हाला कि लालू यादों के समझाने बुझाने और जमानत पर छूट कर आने के बाद सब कुछ ठीक करा देने का अस्वासन के बाद चंद्रिका राय कुछ दिनों के लिए सांथ हो गए थे बताया जाता है कि दो बड़े राजनितिक परिवारों के बीच विवाद का प्रतिकूल असर लोगसवा चुनाओ पर नहीं पड़े इसलिए लालू परिवार ने भी ऐस्वर्या को मान सम्मान के साथ राबड़ी देवी के सरकारी आवास में रखा इसके पीछे एक मकसद आस्वर्या को मीडिया की सुर्खियों से दूर रखना भी था लेकिन लोगसवा चुनाओ में चंद्रिकार आए ना सिर्फ सारन संसदिये सीट से चुनाओ भार गये बलकि पार्टी का बिहार में सूपड़ा भी साफ हो गया इसके बाद धातास लालू परिवार ने आस्वर्या के प्रती वहवार में भी बदलाव दिखाई पढ़ने लगा चंद्रिकार आए की बिचाइनी का एक कारण यह भी है